हम दूसरों का भणा करके त्याग करके सुख पाते हैं और हम किसी भी देश में रहे ये भावना नहीं बदलती है हम दिस सोसाइटी में रहते हैं वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा योगदान करते हैं यहां अमेरिका में आपने डॉक्टर्स के रूप में रिसर्चर्स के रूप में टेग प्रोफेशनल्स के रूप में साइन्टीस के रूप में या दूसरे प्रोफेशन्स में जो पर्चम लहराया हुआ है वो इसी का प्रतीक है अभी कुछ समय पहले ही तो यहां टी ट्वेंटी क्रिकेट वर्लकप हुआ था और ये से की टीम क्या गजब खेली है और उस टीम में यहां रह रहे है भारतियों का जो योगदान था वो भी दुनिया ने देखा है साथियों दुनिया के लिए AI का मतलब है Artificial Intelligence लेकिन मैं मानता हूँ कि AI का मतलब है American Indian अमेरिका इंडिया ये स्पिरीड है और वही तो नई दुनिया का AI पावर है यही AI स्पिरीड भारत अमेरिका रिस्तों को नई उंचाई दे रहा है मैं आप सभी को Indian Diaspora को Salute करता हूँ I salute you all साथियों मैं दुनिया में जहां भी जाता हूँ हर लीडर के मुँ से भारती ये डायस्पोरा की तारी भी सुनता हूँ कल ही प्रेजिडन बाइडन मुझे डेलावेर में अपने घर ले गए थे उनकी आत्मियता उनकी घर मजोशी मेरे लिए दिल छिव लेने वाला मोमेंट रहा ये सम्मान एक सो चालीस करोड भारतियों का है ये सम्मान आपका है आपके पुर्शार्थ का है ये सम्मान यहां रहने वाले लाखों भारतियों का है मैं प्रसिडेंट बाइडन का आभार करूंगा और साथ ही आपका भी आभार वेक्त करूंगा साथियों 2024 का ये साल पूरी दुनिया के लिए बहुत एहम है एक तरफ दुनिया के कई देशों के बीच संगर्श है तनाव है तो दूसरी तरफ कई देशों में डेमोक्रेसी का जश्न चल रहा है भारत और अमेरिका डेमोक्रेसी के जश्न में भी एक साथ है यहां अमेरिका में चुनाव होने वाले हैं और भारत में चुनाव हो चुके हैं भारत में हुए यह इलेक्शन यूमन हिस्ट्री के अब तक के सबसे बड़े चुनाव थे अब कलपना कर सकते हैं अमेरिका की कूल आबादी से भी करीब दो गुने वोटर्स इतना ही नहीं पूरे यूरोप की कूल आबादी से ज़्यादा वोटर्स इतने सारे लोगों ने भारत में अपना वोट डाले जब हम भारत की डेमोक्रेशी का उसका स्केल देखते हैं तो और भी गर्व होता है तीन महिने का पोलिंग प्रोसेस पंदरा मिलियन यानि डेड़ करोर लोगों का पोलिंग स्टाफ एक मिलियन यानि दस लाट से ज़्यादा पोलिंग स्टेशन दाई हजार से ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टीज आठ हजार से ज़्यादा केंडिडेट्स अलग अलग भासाओं के हजारों निूज़ पेपर्स सेकडो रेडियो स्टेशन सेकडो टीवी न्यूज चैनल करोडो सोशल मीडिया एकाउंट्स लाखों सोशल मीडिया चैनल्स ये सब भारत की डेमोक्राशी को वाइबरन बनाते हैं ये फ्रीडम अप एक्स्प्रेशन के विस्तार का दौर है इस लेवल की स्ट्रिटनी से होकर हमारे देश की चुनावी प्रक्रिया गुजरती हैं और साथ्यों इस लंबी चुनावी प्रक्रिया से गुजर कर इस बार भारत में कुछ अभूत्पुर्व हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है अब की बार अब की बार आपके बार